नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में इन चार अधिकारियों का हुआ तबादला। Nalanda Sasaram में अगले आदेश तक बंद रहेंगे इंटरनेट। Bihar के चौबीस हजार परिवारों को जमीन उपलब्ध कराएगी सरकार। Bihar के हर ब्लॉक और हर जिले में जय भारत सत्याग्रह की होगी शुरुआत। धनबाद के लाल सत्यप्रकाश आईपीएल में भोजपुरी में कमेंट्री कर मचा रहे धमाल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में इन चार अधिकारियों का हुआ तबादला। Bihar राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में राजस्व संबंधी कार्यों के समय पर एवं त्वरित निष्पादन के लिए प्रभारी अंचल अधिकारियों के पद पर पदस्थापित Bihar राजस्व सेवा के चार अधिकारियों का तबादला किया गया है। बता दें कि जिन चार अधिकारियों का तबादला किया गया है उनमें वर्तमान में मुंगेर के जमालपुर के प्रभारी अंचल अधिकारी जयप्रकाश, मुंगेर के हवेली खड़गपुर अंचल कार्यालय में राजस्व अधिकारी के पद पर पदस्थापित प्रीति कुमारी और मुंगेर के बरियारपुर अंचल कार्यालय में राजस्व अधिकारी रवीना गुप्ता के नाम शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अंचल अधिकारी जयप्रकाश को कटिहार के कुर्सेला का प्रभारी अंचल अधिकारी बनाया गया है, तो वहीं प्रीति कुमारी को प्रभारी अंचल अधिकारी मुंगेर सदर मुंगेर और रवीना गुप्ता को प्रभारी अंचल अधिकारी बरियारपुर मुंगेर बनाया गया है। Nalanda Sasaram में अगले आदेश तक बंद रहेंगे इंटरनेट। रामनवमी जुलूस के दौरान Bihar के नालंदा और सासाराम में दो समुदायों के बीच हुए हिंसक घटना को लेकर सरकार, प्रशासन और स्थानीय स्तर पर हनुमान जयंती में किसी प्रकार का माहौल खराब न हो, इसके लिए अलर्ट मोड में है। बता दें कि दोनों स्थानों पर अगले आदेश तक इंटरनेट सेवा को बंद किया गया है ताकि अफवाह को फैलने से रोका जा सके। मालूम हो कि इसको लेकर नालंदा के डीएम की ओर से ट्वीट कर जानकारी दी गई है कि नालंदा जिला में इंटरनेट सेवा फिलहाल आठ अप्रैल के प्रातः नौ बजे तक बंद रहेगा। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि हम लोगों की कोशिश है कि जिले में शांति बनी रहे। सद्भावना मार्च के कारण माहौल काफी हद तक शांत होता दिख रहा है। उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि वे किसी भी तरह के अफवाह पर ध्यान न दें और अगर कोई भी समस्या होती है तो तुरंत पुलिस को कॉन्टैक्ट करें। मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना से जुड़ेगी vocational course में पास लड़कियां, शिक्षा मंत्री। बीते दिन शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा यह जानकारी दी गई है कि बहुत जल्द ही राज्य की वैसी लड़कियां जो vocational course से पास होती हैं, उन्हें भी मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना से जोड़ा जाएगा। उन्होंने कहा कि विभाग की ओर से इसको लेकर पहल की शुरुआत की जा रही है और साथ ही इस बारे में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से भी बात की जाएगी। शिक्षा मंत्री ने कहा कि इस संबंध में विभाग की ओर से प्रशासन निदेशालय से रिपोर्ट मांगी गई है। बहुत जल्द ही इसी महीने बैठक बुलाकर दागी अफसरों की जानकारी लेकर सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि अभी तक इस योजना से vocational course की छात्राओं को नहीं जोड़ा गया है, लेकिन जल्द ही इस पर काम किया जा रहा है।
ICR ने किसानों के लिए आम के फसल को लेकर जारी की एडवाइजरी। राज्य के आम के फसल पर धारीदार फल बेधक कीट के प्रकोप को देखते हुए ICR की ओर से किसानों के लिए एडवाइजरी जारी की गई है, जिसके तहत किसानों को कहा गया है कि यह कीट रात और सुबह ज्यादा सक्रिय होते हैं, इसलिए दवा का छिड़काव भी उनके सक्रिय रहने के दौरान ही किया जाना चाहिए। लेकिन दवा के रूप में किसानों को इंसेक्टिसाइड का प्रयोग करना चाहिए। एडवाइजरी के अनुसार किसानों को छोटे टिकोले में क्विनलफास या क्लोरपायरीफॉस दो मिलीलीटर प्रति लीटर या इमामेक्टिन बेंजोएट शून्य दशमलव पाँच मिलीग्राम की दर से डाल सकते हैं। नींबू के आकार के टिकोले में मेलाथियान 50 ईसी दवा एक दशमलव पाँच मिलीलीटर प्रति लीटर पानी की दर से छिड़काव किया जा सकता है। उससे ज्यादा बड़ा फल होने पर डेल्टा मथ्रिन दो दशमलव आठ ईसी दवा शून्य दशमलव पाँच मिलीलीटर प्रति लीटर पानी की दर से या फिर लैम्डा साइलोथ्रिन पाँच ईसी दवा एक मिलीलीटर प्रति लीटर पानी की दर से छिड़काव किया जा सकता है। सात अप्रैल को अधिवक्ता संघ का चुनाव, इस दिन होगी काउंटिंग। पटना हाईकोर्ट के चुनाव निर्वाची पदाधिकारी वरीय अधिवक्ता अंजनी कुमार के द्वारा मीडिया को दी गई जानकारी के अनुसार सात अप्रैल को सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक पटना हाईकोर्ट में अधिवक्ता संघ का चुनाव होगा। वहीं आठ अप्रैल की सुबह में साढ़े नौ बजे से मतों की गिनती शुरू कर दी जाएगी, जिसके लिए संघ की ओर से पूरी तैयारियां कर ली गई है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी जानकारी दी है कि इस बार पहली बार उम्मीदवारों के मतपत्रों पर नाम और फोटो भी रखे जाएंगे। वहीं मतदाताओं को अपने मनपसंद उम्मीदवार के नाम पर क्रॉस का निशान लगाना होगा और अगर इसके बदले कोई अन्य निशान लगाया जाता है तो उनके द्वारा किए गए मतदान को रद्द कर दिया जाएगा। Sheikhpura पहुंचे Mahabharata के Bhishma Pitamah. बच्चों के प्यारे शक्तिमान और हिंदी धारावाहिक Mahabharata के Bhishma Pitamah मुकेश खन्ना Bihar के Sheikhpura जिले के बरबीघा नगर परिषद क्षेत्र के एसकेआर कॉलेज के पास एक निजी कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे। बता दें कि उन्हें देखने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि Bihar में पहले की अपेक्षा में बहुत कुछ बदलाव आया है, लेकिन यहाँ सरकारी रोजगार की दिशा में कोई बेहतर पहल नहीं की जा रही है, जिसका नतीजा यहाँ देखने को यही मिल रहा है कि यहाँ के नौजवान नौकरी की तलाश में Bihar छोड़कर महानगर जा रहे हैं। इसके साथ उन्होंने कहा कि पहले के जमाने में सड़कें हैं या गड्ढे समझ नहीं आते थे, लेकिन अब बहुत कुछ बदलाव आ रहा है। Bihar के चौबीस हजार परिवारों को जमीन उपलब्ध कराएगी सरकार। बीते दिन बुधवार को अखिल भारतीय खेत एवं ग्रामीण मजदूर सभा के प्रतिनिधियों से बात करते हुए राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री आलोक कुमार मेहता के द्वारा जानकारी दी गई है कि Bihar सरकार की ओर से बहुत जल्द ही वित्तीय वर्ष में राज्य के बचे हुए करीब चौबीस हजार वास रहित भूमिहीनों को जमीन उपलब्ध करवाई जाएगी। बता दें कि इसके लिए नए सिरे से सर्वे की शुरुआत की जा रही है, जिसे जल्द से जल्द पूरा करने का निर्देश दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के भूमिहीन गरीब दलितों को वास योग्य भूमि उपलब्ध कराने के लिए ऑपरेशन बसेरा के तहत अब तक नब्बे हजार तीन सौ एक सुयोग्य श्रेणी के परिवारों को आवासन के लिए जमीन उपलब्ध करवाई जा चुकी है।
brake binding के कारण इस स्टेशन पर Janshatabdi Express में लगी आग। आज सुबह सुबह Bihar के जमुई इलाके में Janshatabdi Express के एसी बोगी में हावड़ा जाने के दौरान brake binding के कारण आग लग गई, जिससे यात्रियों में अफरा तफरी मच गई। बता दें कि ट्रेन में भालुई और कुंदर के बीच स्लीपर बोगी के चक्के में आग लग गई थी। हालांकि इस दौरान आग लगने से किसी प्रकार की कोई हानि या नुकसान होने की खबरें सामने नहीं आई है। इस घटना को लेकर बताया जा रहा है कि यह घटना तीन सौ निन्यानवे बटा चौबीस पोल संख्या के पास घटी है। हालांकि इसके बाद तकनीकी टीम को बुलाया गया और ट्रेन को रवाना किया गया। इस मामले की जानकारी देते हुए जमुई स्टेशन मास्टर नीतीश कुमार के द्वारा कहा गया है कि brake binding एक तकनीकी समस्या है जिससे घर्षण, आग और धुआं पैदा होता है। Bihar में ईडी की बड़ी कार्रवाई। प्रवर्तन निदेशालय के द्वारा prevention of money laundering act के तहत वैशाली जिला परिषद के तत्कालीन असिस्टेंट इंजीनियर के खिलाफ कार्रवाई की गई है। बता दें कि जिस असिस्टेंट इंजीनियर के खिलाफ ईडी के द्वारा कार्रवाई की गई है उसका नाम शिशिर कुमार है। कार्रवाई करते हुए प्रवर्तन निदेशालय के द्वारा शिशिर कुमार के ठिकानों पर रेड कर दो दशमलव सात एक करोड़ की चल अचल संपत्ति जब्त कर ली गई है। बता दें कि इसमें उनकी तेईस अचल संपत्तियां शामिल है, जिसमें भागलपुर और गोपालपुर में एक दर्जन से अधिक जमीन के प्लॉट और कुछ मकान शामिल है। मेरी जानकारी के अनुसार ईडी की तरफ से यह कार्रवाई आर्थिक अपराध इकाई द्वारा शिशिर कुमार और उनकी पत्नी वीरता कुमारी के विरुद्ध दायर की गई चार्जशीट के आधार पर की गई है। Bihar में 24 घंटे में मिले 21 नए मरीज। Bihar में कोरोना के मामले में लगातार बढ़ोतरी होते जा रही है। बता दें कि पिछले 24 घंटे में राज्य में कोरोना से जुड़े कुल 21 नए मामले सामने आए हैं। इसमें सबसे ज्यादा केस Bihar की राजधानी पटना से सामने आई है। बता दें कि पटना से इन 21 मामलों में से 18 मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही तीन स्वाइन फ्लू के भी मामले सामने आए हैं। हालांकि इन मरीजों को इलाज के लिए अस्पताल भेज दिया गया है। वहीं डॉक्टरों का कहना है कि इस बार जितने भी कोरोना से पीड़ित मरीज मिले हैं वह होम आइसोलेशन में रहकर ठीक हो सकते हैं। दरअसल उनका कहना है कि इस बार का वेरिएंट ज्यादा खतरनाक नहीं है। हालांकि डॉक्टर ने इस मामले में कहा है कि सभी लोग मास्क, सैनिटाइजर और साफ सफाई का ध्यान रखें। तिरालीस साल की हुई Bihar भाजपा। आज के दिन ही वर्ष 1980 में Bihar में भारतीय जनता पार्टी की शुरुआत हुई थी। बता दें कि भाजपा ने 1980 में ही चुनावी राजनीति में कदम रखा और अगले ही विधानसभा चुनाव में पार्टी को आठ दशमलव चार एक प्रतिशत वोट हासिल हुई। मालूम हो कि इस चुनाव में पार्टी ने दो सौ छियालीस सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए थे, जिसमें से इक्कीस सीटों पर जीत हासिल की गई थी। बता दें कि आज भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा भाजपा प्रदेश मुख्यालय में ध्वजारोहण किया गया और फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी को संबोधित भी किया गया। वहीं संबोधन की समाप्ति होने के बाद जनसंघ कला के कार्यकर्ताओं और जेपी सेनानियों को सम्मानित भी किया गया। बता दें कि भाजपा स्थापना दिवस पर Bihar प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा कहा गया कि BJP आज दो से तीन एक सीट पर पहुंच चुकी है, जो कि BJP कार्यकर्ताओं की मेहनत से संभव हुआ है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में पूरा देश आगे बढ़ रहा है। BJP के कार्यकर्ताओं के द्वारा लगातार देश और Bihar में BJP को मजबूत बनाने की कोशिश की जा रही है। इसके साथ ही पीएम मोदी ने ट्वीट कर कहा कि भाजपा के स्थापना दिवस पर सभी कार्यकर्ताओं को बधाई। पार्टी को खून पसीने से सींचने वाले कार्यकर्ताओं के कारण ही हमें देश सेवा का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। Sudhakar Singh ने विधानसभा सत्र को बताया निराशाजनक। बीते दिन बुधवार को Bihar विधानसभा का अंतिम दिन था। ऐसे में पूर्व कृषि मंत्री आरजेडी विधायक Sudhakar Singh के द्वारा इस विधानसभा सत्र को निराशाजनक बताया गया है। उन्होंने कहा कि मेरे द्वारा लाए गए निजी विधेयक पर चर्चा नहीं हुई, जो कि विधायिका के लिए असम्मानजनक है। उन्होंने कहा कि लोगों को यह प्रयास करना होगा कि विधायिका अपने कार्य को सही तरीके से करे। उन्होंने कहा कि विधानसभा सत्र सिर्फ दिखावे के लिए है, इसलिए दोनों सत्रों की अवधि बढ़ानी होगी। इसके साथ ही उन्होंने शराबबंदी पर सुझाव देते हुए कहा कि शराब पकड़ने के लिए अलग फोर्स होनी चाहिए, जिससे लॉ एंड ऑर्डर में दिक्कत नहीं आएगी। उन्होंने कहा कि Bihar का लॉ एंड ऑर्डर अन्य राज्यों की तुलना में बहुत बेहतर है। Bihar के हर ब्लॉक और जिले में जय भारत सत्याग्रह की होगी शुरुआत। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सचिव Bihar कांग्रेस के सह प्रभारी अजय कपूर के द्वारा सदाकत आश्रम में आयोजित एक संवाददाता सम्मेलन में जानकारी देते हुए बताया गया कि कांग्रेस पार्टी की ओर से केंद्र की मोदी सरकार और BJP के खिलाफ बड़े पैमाने पर जय भारत सत्याग्रह करेगी, जो राज्य के सभी ब्लॉक और जिला से शुरू होगी। उन्होंने कहा कि एक तरफ जहाँ BJP सरकार की ओर से देश के लोकतंत्र को बुरी तरह कुचला जा रहा है, तो वहीं दूसरी ओर जिस राज्य में BJP की सरकार नहीं है उस राज्य को सांप्रदायिक की आग में झोंक देना चाहती है। उन्होंने उन्होंने कहा कि रामनवमी के दौरान प्रदेश के दो जिलों में जो हिंसा भड़की गई थी उसकी जांच के लिए कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह के द्वारा जांच समितियों का गठन भी किया गया था। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि वह नीतीश सरकार से यह मांग करेंगे कि किसी भी धार्मिक जुलूस में हथियारों के प्रदर्शन पर पूर्ण प्रतिबंध लागू कर दिया जाए। धनबाद के लाल सत्यप्रकाश आईपीएल में भोजपुरी में कमेंट्री कर मचा रहे धमाल। इस बार के आईपीएल को भोजपुरी कमेंट्री ने काफी खास बना दिया है। बता दें कि ऐसा पहली बार हो रहा है जब क्रिकेट में भोजपुरी में कमेंट्री की जा रही हो। भोजपुरी इंडस्ट्री के प्रसिद्ध अभिनेता रवि किशन के साथ धनबाद के लाल सत्यप्रकाश कृष्णा भोजपुरी कमेंट्री में धमाल मचा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सत्यप्रकाश कृष्णा पूर्व रणजी खिलाड़ी भी रह चुके हैं। इसके साथ ही वह इंडियन टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के दोस्त भी हैं। महेंद्र सिंह धोनी के जीवनी पर बनी फिल्म में भी दोनों की दोस्ती को दिखाया गया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सत्यप्रकाश कृष्णा वर्तमान में मुंबई स्थित स्टार स्पोर्ट्स के स्टूडियो से आईपीएल में लाइव कमेंट्री कर रहे हैं। वहीं भोजपुरी में कमेंट्री करने को लेकर उनका कहना है कि यह उनके लिए गर्व की बात है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है।
मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अभिषेक राज, मोहम्मद सकीर हुसैन, मृत्युंजय कुमार, सदुल्लाह पलवी, अनवर करीम खान, रविशंकर, कन्हैया, मुटुर रंगीला, सुबोध कुमार, अंशुप्रिया, रंजीत मिश्रा, उमेश ऋषिदेव, नौसद अंसारी, पवन सिंह, कविता कुमारी, धीरेन्द्र कुमार ऋषिदेव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, क्या आपने भोजपुरी में आईपीएल मैचों की कमेंट्री सुनी है? अगर सुनी है तो आपको कैसा लगा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।